सच्विकाल दा खालस टीवी देख रहे हो मैं राहुल काला शाम पांज वजे ताकदियां खास ख़बरां लेके हाजर होयां पटेला दी केंदरी जेल दे विच फांसी दी सजादा सामना कार रहे बलवंत सिंग राजवाना कालतों पोखर तालते जा सकते शुरुमनी कमेटी नू आज यानी की 4 दसंबर ताकदा अल्टिमेटम देता होया सी कि जेकर उना दी रहम दी अरजी वापस नी ले ता फेर ओ पांज दसंबर नू जेल दे विच ही पोखर तालते चले जानगे इसनू देख दे होये आज अकाली दल दा एक वफद बलवंत सिंग राजवाना दे नाल मुलाकात करंदे ली पटे आला पहुंच दे है पर उना नू जेल अंदर नहीं जान दिता गया वफद विच शामल बिक्रम सिंग मजीठिया ते होर लीडरा नू जेल दे गेट तो ही मोड देता गया मजीठिया ने डिजीपी जेल दी मनजूरी तहत आज मुलाकात करवाउन दी गाल कही सी पर जेल अधकारिया ने नेमा अंसार अज मुलाकात ना हो सकन दा हवाला देंदे होए गेट बंद कर दिता मजीठिया ने के है कि ओ हर तरह दी लोडीन दी कारवाई पूरी करके ही एत्थे पहुंचे पाई राजवाना देनाल मुलाकात करन दे लेई परंतू लागदा है कि मुखमंत्री पगवंत्मान ते खोरां वलों दवा पैंटे बाद जेल परसाशन ने फैसला लेया जेकर पाई राजवाना जेल दे विच पुखरताल राख देने ता इस दे जिम्यबार सीम पगवंत्मान होंगे उदर शिरोमनी कमेटी ने भी बलवंत सिंग राजवाना नो अपील कीती है कि ओ पाँज दिसंबर नो पुखरताल नाग जो नन फैसला लेया उँ वापस लेलेन इस दुरान शिरोमनी कमेटी वल नो वी दिसंबर नो इस मामले नो लेके दिलीच रोस परदर्शन करंदा भी एलान किता गया अते राश्ट पती नो राजवाना दी फांसी दी सजा माफ करन सबंदी 26 लाख लोकावलनों परेगे परफॉरमें सौमपन दी वी गल के ही है तेई नवंबर नो सुल्तानपूर लोदी विखे गुर्द्वारा अकाल बुंगा सहव दे विच होई पुलिस अते निहांगस सिंगा दी तकरार नो लेके अकाली दल अते शिरोमनी गुर्द्वारा परवंदा कमेटी ने पंजाब दी मान सरकार खिलाफ मोर्चा खोल देत है गुर्द्वारा सिरी अकाल बुंगा सहव दे बाहर अरंबे गे रोस परदर्शन दा अज दूसरा देन है पक्के मोर्च दे दुरान मौजूद वक्वक बुला रहाने के है कि पावन गुरुतामदी बेदवी करवा के सरकार ने सिक पावनामानू तारदार कित है अकाली दल ने के है कि पुलिस वलो जुतियां पाके गुर्द्वारा सहव दे विच दाखल होके बेदवी करण अते गोली चलाउंदी कटना नेंदन योग है मुक मंतरी ए जवाब देन की गुर्द्वारा सहव दे अंदर किस दे हुकमाते गोली चलाई गई सी वारिस पंजाब दे जथेबंदी मुखी अमिरत पाल सिंग अते उना दे साथियां ते पंजाब पुलिस वलो लगाए गए एन एस ए एक्ट दा एकवार मुर्तों तक्त सिरी दमदमा सहव दे जथेदार ग्यानी हर्परिस सिंग ने विरोध किते है ग्यानी हर्परिस सिंग ने के है कि पिछले लंबे समय तो देश पार दे विच्च सिखां दे खिलाफ पेदपाव वाला महौल सिर्जा जा रहे है हर्याना दे नूच थाने नू अग लगा के दंगा फसाद करन वालेयां ते दर्ज पर चे रद करने किते जा सागदे है ता सिख नौजवाना ते क्यों नहीं हो जिहा किता जा सागदा मिजोरम दियां चाली विदानसवा सीटां ते हुईयां चोना च जेड़ पीम यानिकी जोरम पिपल्स मुव्मेंट सब तो वड़ी पार्टी बनके सामने आई है जेड़ पीम ने 27 सीटा जितके बहुमत हासल कर लिया है सतातारी मिजो नेशनल फ्रंट यानिकी MNF इसनों सिर्फ 10 सीटा ही मिलियां सीम जोरम थंगा जिड़ है ओ आईजॉल इस्ट वन तो चोन हारगे ने उनानों जेड़ पीम दे लल्थन संगा ने हराया ते दूसरे पास से पाजमा ने दो सीटा ही जितियां जदकी कॉंग्रेस दे हिस्से सिर्फ एक सीटी आई है जोरम पीपल्स मुवमेंट दे नेता लाल दू होमा ने कहा कि ओ पार्टी दी जेता तो खोश है ते उना कहा कि असी इसे तरह दे नतीज़ दी उमीद कीती सी आईपेस दकारी दी पार्टी जेड़ पीम ने दुजी वारविदान सवादियां चोना लड़ियां ते साल दो हजार अठारा दे विच जेड़ पीम नो जड़ है आठ सीटा ही मिलियां सी देश दी संसदा सर्दरुत इजलास शुरू हो चुके है जो बाई दिसंबर तक चलेगा इस दुरान रासवादे वीच पंजाब तो संसद मेंबर संत बलवीर सिंग सीचेवाल ने वाटावरन परदोशन दा मुद्दा चुकेआ सिंचेवाल ने कहा कि वाता वरंदा परदोशन सब तो मारू सिद्ध हो रहे है पर इस देली किसाना नुझ जिमेवा ठहराऊना गल्थ है उनने कहा कि हवा परदोशन दे कारण हर साल दुनिया पार दे विच 21,08,000 मौतना हो रहे हैं ये गिंती बहुत जाद है जेकर हवा दी गुनवत्ता दी गल करिये ता दिल्ली दे विच एक दिन मौंबई दे विच पांज देना ते चन्नाई दे विच पंदरा देन ही लोक साल एंड देली साफ हवा नसीब कर देने सीचे वालने के है कि साल 2,09 तों परदोशन दे कारण होनवलिया मौतना दे कारण दुनिया पार दे विच छटी इशारिया आठ बिलियन डॉलर दा नुकसान होया परदूशन लई किसाना नोजिमेवा थेराउंड दी न खेदी कर देयां रासवा मेंबर सीचेवालने के है कि हीरानी दी गाल्या कि सब तो बधा दोश पंजाब दे किसाना से मड़ा जान दै कि पंजाब दे किसान परालीज सार देने इसे लिए सरकार पंजाब सरकार ने किसाना दी आर्थक मदर लीक केंदर नू सेयोग दी अपील किती सी सरदरुत इजलास दे शुरू हुंदे सार ही आमादमी पार्टी दे पंजाब तों सांसर मेंबर रागव चड़ा नू वडी राहत मिली है राजसवा ने रागव चड़ा दी मौतली वापस लेंदे हुकम जारी कर देते है ते उन्हानू सदन दी कारवाई दे विचे शामल होंदी इजाज़त दे दीती है गैरां अगस्त नू मानसून सेशन दे दुरान रागव चड़ा नू अनमिते समेदे ले सिस्पेंड कर दिता गया सी क्रीव 115 दिनावाद रागव चड़ा नू राहत मिली है राजसबा दी कमेटी दे फैसले दे खिलाफ आमादमी पार्टी दे सांसद ने सुप्रीम कोट दे विरुख किता सी रागव चड़ा ने कहा कि मैंनों खुशी है कि मेरी मौतली वापस ले ली गई है ते मैं सुप्रीम कोट दे राजसबा दे चेर्मेन जगदीब तनखरदा तनवाद करना चाओंदा लोग सबा दे विचे पंजाब दे किसाना दी करजा मौफी दी मंग उठी है इस दे नाल ही ट्रेक्टरां ते खेती संदां ते मोटियां व्याज दरांदा भी जिकर किता गया कॉंगरस दे सांसर मेंबर जस्वीर सिंग गेल ने कहा कि खेती करजे दी दर जड़ी है 15% तक है ते ट्रेक्टर जहां खेती संदा ते व्याज दर जड़ी है बाईफ हिस्सत तक है यह बहुत ज़्याद है इससे करके किसान करजे दे जाल दे विच फस्दा जा रहे है सदन दे विच सिफर काल दे दुरान जसबीर से गेल ने पंजाब दे विच किसाना दी तरस योग हालत दा मुद्दा उठाया ते केंदर तों करजा मौफी दी मांग किती कॉंगरसी मेंबर ने बेंका वलों किसाना ते करजयां तो जो करजयां ते पारी व्याज वसूलन दा मुद्दा उठाया उन्हाने कहा कि किसाना नू ट्रैक्टर जां होर खेती संदां दे लेई दिते गे करजयां ते व्याज दर जड़ी है ओ उधियोगपतियां ली वपारक करजयां रहाईशी जां वाहन करजयां दियां दरां दे मुकाबले बहुत ही जाद है हाई कोड दी चार्तोबाद पंजाब सरकार सुबे दे विच माइनिंग माफिया ते नकेल कसन लगी है पठान कोड जिले दे विच गैर कानूनी माइनिंग किती जा रही है जिस दुरान विपाग वलो रेड किती गई अते सत व्यक्तियां नों गिर्फतार किता ते इना दी सारी मशिनरी भी जब्त किती है पंजाब दे खनन ते पूव ग्यान मंतरी चेतन सिंग जोडा माजरा ने दसेया कि पठान कोड दे विच गैर कानूनी खनन दा पता लगन ते तुरंत कारवाई कारदे होए खनन विपाग ने पुलिस नों इस मामले दे विच एफाईयार दर्च करन दे ली आख देता है चेतन सिंग जोडा माजरा ने दसेया की विपाग अते पुलिस दी सफल कारवाई दे तहत दो वकवक थामा ते गैर कानूनी टांग दे नाल चाल रहियां खनन गती वीदिया ने विच शामल सक्त व्यक्तिया नों मौके ते गिरफतार कर ले गया इस तुलावा क्रशिंग दे ली कच्चे माल दे नाल लदे चार टिपरा एक जेसी भी मशीन अते बजरी गटके नाल लदे ट्रैक्टर ट्राली भी जब्ट किते गेने कैबनेट मंतर ने दस्या की Mining and Minerals Act दी तारा 4211 अते IPC दी तारा 389 दे तहत थाना मामून अते थाना नंगलपूर विखे दो वकवक मुकद में दर्ज किते गेने बठींडा दे विच होरर किलिंग दा संसनी खेज मामला सामने आया एक पराने पैन अते उस दे पती दा खेतां दे विच कतल कार देता है मरनवाला मुंडा पंजाब पुलिस दे विच कॉंस्टेवल सी फिलहाल पुलिस ने मौके थे पहुंचके जांच शुरू कार देती है जो जानकारी मिली है इस दे मतावक बठींडा दे पेंड तुंग वाली दे विच इवारदात नों अन्जाम देता गया कुझ साल पहला मुंडे अते कुडी ने कोट मेरिज करवाई सी हलांकि इस तो बाद कुडी अपने कार आगी सी बीते देन पंजाब पुलिस दे विच कॉंस्टेवल लड़का उसनों मिलन दे ले उना दे पेंड पहुंच दा है जदो ओपेंड पहुंच दा इस दुरान चगड़ा हो जान दा है जिस तो बाद कुडी दे पराने दोमा दा कतल कर देता तरन तरन दे विच एक नौजवान सिकंदर वलनों अपनी मासी दा गोलियां मार के कतल करन दा मामला सामने आया दोमा तीरां विच आले जदा दनो लेके जड़ा विवाद चगड़ा चल रहा है सी जिस दुरान सिकंदर ने अपनी मासी दा कतल कर देता ते मौके तो फरार हो जान दा है वारदात बीती देरात वापर दी है पुलिस ने मौके ते पहुंच के जांच शुरू कर दीती है मृतका दा नाम जड़ा है ओ कुलविंदर कौर है अत्योस दी उमर 35 साल है पुलिस ने तारा 302 मामला दर्ज करके मौलजम सिकंदर दी पाल शुरू कर दीती है पांजवजे ताकदिया खबरां चे नाही मिनद्यो इज़ाजत तानवाद